हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए August 2024 की Love Tarot Reading. तो अगर आप जानना चाहते हैं कि अगस्त मंथ में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है, क्या आपके Partner की एनर्जीज होंगी, क्या आप महसूस करेंगे, कौन सी छोटी-छोटी सी बातें हैं जिनका ख्याल रख के आप अगस्त मंथ की एनर्जीज़ को बदल सकते हैं, अपनी लव लाइफ को बेहतर कर सकते हैं, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। इनफैक्ट जिस साइन के साथ आप सबसे ज़्यादा रेजोनेट करते हैं, आपको लगता है कि ये साइन आपका है, आप उस साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं August 2024 की Love Tarot Reading. चलिए कैंसेरियंस आप लोगों के लिए देखें कि August 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली अगस्त मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं eight of swords and drained. और ये कार्ड्स कहते हैं कि पीछे कुछ टाइम से या अगस्त स्टार्टिंग में आप थोड़ा सा हेल्पलेस, थोड़ा सा you know hopeless feel कर रहे हैं। अब देखिए ज़रूरी नहीं है कि कोई बहुत बड़ा मसला है, कोई बहुत बड़ा इशू है, इसीलिए ऐसी एनर्जीज़ हैं। कभी-कभी छोटी-छोटी बातें हमें ज़्यादा परेशान कर देती हैं। अब देखिए कुछ के लिए बहुत ही छोटी मामूली सी बात हो सकती है, कुछ के लिए या फिर मैं कहूँगी इक्का दुक्का लोगों के लिए थोड़ी बड़ी बात भी हो सकती है, जिसकी वजह से एक कन्फ्यूजन भी आप महसूस कर रहे हैं। और डीपर लेवल के लिए ड्रेन का कार्ड कहता है मन ही मन आपको ऐसे लग रहा है कि बस थक गए यार। होता है ना कभी-कभी Partner को हम किसी चीज़ के लिए कन्विंस कर रहे होते हैं या फिर पेरेंट्स को कन्विंस कर रहे होते हैं Partner के लिए, या कोई और भी सिचुएशन सर्कमस्टांसेस होते हैं, हमने बड़ा एफर्ट करा होता है और अब हमें लगता है कि बस और एफर्ट नहीं करना, अब हम थक गए हैं। तो ऐसी सी एनर्जीज कहीं अगस्त स्टार्टिंग में आपके लिए रहती हुई दिख रही हैं। और इसीलिए या फिर अदरवाइज भी थ्री ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड कहता है शायद आप ज़्यादा सोशलाइज करना चाह रहे हैं, ज़्यादा अपने फ्रेंड्स से या फिर you know otherwise भी लोगों से कनेक्ट करना चाह रहे हैं, पार्टी करना चाह रहे हैं, लेकिन अगर आप ऐसा कर रहे हैं तो उतना एंजॉय नहीं कर पा रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि कोई सेलिब्रेशन है अगस्त मंथ में, उसमें आप इन्वॉल्व करना चाह रहे हैं, लेकिन उतना you know आप उसको अगेन मैं कहूँगी एंजॉय नहीं कर पा रहे हैं। तो ईटिंग, ड्रिंकिंग, मेरी मेकिंग लोगों के साथ, यहाँ पर क्लोज सर्कल भी हो सकता है या फिर you know common friends भी हो सकते हैं जिनके साथ आप मिल तो रहे हैं लेकिन उतना ग्रेट नहीं फील कर रहे हैं। और डीपर लेवल के लिए लव एनर्जी का कार्ड कहता है शायद आप अपने Partner को मिस कर रहे हैं या फिर Partner के लिए बहुत एक लव महसूस कर रहे हैं। और कहीं देखिए एंड अगस्त के लिए ट्रिक्स्टर एंड मैजिशियन दोनों ही कार्ड सेम एनर्जीज की बात करते हैं। आप थोड़ा सा मैनिपुलेटिव हो रहे हैं, थोड़ा सा डिप्लोमेटिकली सिचुएशन को डील कर रहे हैं। तो देखिए फिर से नटशेल में आपकी एनर्जीज बताऊं, स्टार्टिंग अगस्त बहुत ग्रेट नहीं जाता हुआ दिख रहा है। और यहाँ पर हम Relationship की बात नहीं कर रहे हैं, आप क्या फील कर रहे हैं, आप क्या महसूस कर रहे हैं उस पॉइंट ऑफ व्यू से।
तो आप बहुत बंधा हुआ या कंफ्यूज महसूस कर रहे हैं और कहीं by the end of August आप अपने आप को इस सिचुएशन में से बाहर निकालते हुए दिख रहे हैं, बहुत स्मार्टली चीज़ों को डील करते हुए दिख रहे हैं। फिर से मैं कहूँगी थोड़े मैनिपुलेटिव कुछ के लिए हो सकता है, काफ़ी मैनिपुलेटिव भी हो रहे हैं, डिप्लोमेटिकली चीज़ों को डील कर रहे हैं। और अब देखते हैं कि आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो देखिए आपके Partner के लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड है love is in the air. तो मन ही मन बहुत प्यार मोहब्बत आपके लिए महसूस कर रहे हैं, बहुत उनके मन में आपके लिए फीलिंग्स रहती हुई दिख रही हैं, आपका साथ मन ही मन चाहते हुए दिख रहे हैं। लेकिन सरफेस लेवल के लिए डेथ का कार्ड कहता है या तो उनको अपने एंड से किसी चीज़ को एंड करना है। अब देखिए ये कोई भी चीज़ हो सकती है, उनका थॉट प्रोसेस हो सकता है किसी चीज़ को लेकर, बिलीफ सिस्टम हो सकता है या कोई भी चीज़ हो सकती है। उनकी तरफ से उनको एंड करने की ज़रूरत है लेकिन वो एंड नहीं कर पा रहे हैं, या फिर वो बहुत रिजिड हो रहे हैं, बहुत फिक्सेटेड हो रहे हैं। देखिए ये जनरल रीडिंग है, थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। फिर से बताऊं तो आपके Partner मन में आपके लिए बहुत प्यार महसूस करें, लेकिन सरफेस लेवल के लिए थोड़े से पुरानी किसी चीज़ से यहाँ पर पुराने ख्यालात भी हो सकते हैं, कंजर्वेटिव थिंकिंग भी हो सकती है, या कोई भी और चीज़ हो सकती है, जगह हो सकती है। कभी-कभी देखिए प्रोफेशनल फ्रंट को लेकर कपल्स के बीच में एक इशू मसला हो जाता है, अगर you know long distance relationship है या कोई भी इस तरीके का मसला है कि भाई कौन नौकरी छोड़े या कौन अपना जॉब चेंज करे, क्योंकि एक को तो जगह छोड़ के दूसरी जगह पे जाना ही पड़ेगा। यहाँ पर मैंने सिर्फ और सिर्फ आपको एग्जाम्पल दिया है, सिचुएशन सर्कमस्टांसेस सबके लिए डिफर करेंगे। तो फिर से आपके Partner थोड़े से रिजिड फिक्सेटेड हो रहे हैं, किसी चीज़ को उनको let go करने की ज़रूरत है, नहीं कर पा रहे हैं, इसके बावजूद कि उनके मन में आपके लिए प्यार है। और इसीलिए यहाँ पर अदरवाइज़ भी मिड अगस्त में काफ़ी एक फ्रस्ट्रेशन उनके लिए रहती हुई दिख रही है, गुस्सा उनको आता हुआ दिख रहा है। उनके नज़रिए से देखें तो उनको ऐसा लग सकता है कि भाई वो बहुत टाइम से बहुत सब्र रख रहे थे, बहुत पेशेंस के साथ चीज़ों को डील कर रहे थे और उनका सब्र का बांध फट रहा है, फट रहा है कहते हैं, I don't know, मतलब ख़त्म हो रहा है, वो उतनी सब्र नहीं रख पा रहे हैं। सकर फॉर यू का कार्ड कहता है अगेन काफ़ी वो भी मिड अगस्त में ड्रेन्ड महसूस कर सकते हैं, लेकिन कहीं एंड अगस्त के लिए changing and six of swords के कार्ड्स कहते हैं कि वो भी इन्हीं एनर्जीज में से खुद को बाहर निकालते हुए दिख रहे हैं। वो भी कहीं you know जो भी बदलाव लाने की ज़रूरत है, जो कि हमने देखा था कि स्टार्टिंग अगस्त में वो काफ़ी रिजिड फिक्सेटेड हो रहे हैं, कुछ चीज़ों को चेंज करने की ज़रूरत है, नहीं कर पा रहे हैं, और कहीं एंड अगस्त में वो भी you know जो चेंजेस लाने की ज़रूरत है वो चेंजेस लाते हुए दिख रहे हैं। और किसी चीज़ को अगर बहुत टाइटली पकड़ कर बैठे हुए थे तो उसको let go करके कहीं आगे बढ़ते हुए दिख रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आपके Partner ट्रैवल कर रहे हैं, ट्रैवल करना चाह रहे हैं।
या फिर you know इस Relationship में आगे बढ़ना चाह रहे हैं। कुछ के लिए पॉजिटिव हो सकता है, कुछ के लिए थोड़ा सा नेगेटिव हो सकता है। और अब देखते हैं कैंसेरियंस की अगस्त मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए अगस्त स्टार्टिंग में बहुत कोई आप लोगों के बीच में इंटरैक्शन, बातचीत या मुलाकातें नहीं होती हुई दिख रही हैं। अब देखिए अगर आप रोज़ मिलते थे या मिलते हैं तो उससे काफ़ी कम आपकी मुलाकातें, बातचीत होती हुई दिख रही है और आप ऑलरेडी कम मिलते थे तो फिर बिल्कुल भी हो सकता है आप दोनों के बीच में बातचीत नहीं हो रही है, मिल नहीं रहे हैं। जिस भी लेवल पे आपका Relationship है उसी लेवल से आपकी बातचीत, मुलाकात, इंटरेक्शन काफ़ी कम होती हुई दिख रही है। यहाँ पर हर्मिट का कार्ड कहता है कि आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक विड्रॉ कर रहे हैं, एक अकेलापन चाह रहे हैं या फिर एक अकेलापन महसूस भी कर रहे हैं। ज़्यादा मुझे दिख रहा है कि चाह रहे हैं, क्योंकि डीपर लेवल के लिए नीड अ ब्रेक का कार्ड कहता है कि थोड़ा सा पॉज ले रहे हैं, लेना चाह रहे हैं, एक ब्रेक लेना चाह रहे हैं या ले रहे हैं। अब मैं ये बिल्कुल भी नहीं कह रही हूँ कि आपका ब्रेकअप हो रहा है। कभी-कभी होता है ना कि हम थोड़ा सा पॉज लेना चाह रहे होते हैं चीज़ों को और समझने के लिए, तो वो वाली सिचुएशन रहती हुई दिख रही है। और मिड अगस्त में या अगस्त मंथ में भी हो सकता है आप दोनों के बीच में कॉन्फ्लिक्ट हो रहा है, हो सकता है डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हो रहा है, आप लोगों के व्यूज़ नहीं मैच कर रहे हैं या किसी बात को लेकर आर्ग्यूमेंट हो रही है, या कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि सर्कमस्टांसेस, सिचुएशंस थोड़े से कॉन्फ्लिक्टिंग हो रहे हैं। होता है ना कभी-कभी पेरेंट्स नहीं मान रहे हैं तो पेरेंट्स से Partner के लिए लड़ाई हो रही है, आर्ग्यूमेंट हो रहा है, या आप दोनों के ही बीच में आर्ग्यूमेंट हो रहा है। देखिए सबकी सिचुएशन डिफर करेगी क्योंकि ये जनरल रीडिंग है। और डीपर लेवल के लिए कॉट का कार्ड लिटरली अगर हम हिंदी में देखें तो पकड़ने की बात करता है। अब देखिए ये कोई भी चीज़ हो सकती है जो आपने अपने Partner की पकड़ी या Partner ने आपकी पकड़ी। अब कुछ के लिए हो सकता है झूठ, you know आपने Partner का पकड़ा या Partner ने आपका पकड़ा, या फिर किसी से फ्लर्ट करते हुए आपने उनको या उन्होंने आपको पकड़ा, या लिटरली you know किसी तरीके की चीटिंग हुई। अब देखिए जो भी तीन चीज़ें मेरे माइंड में आई, मैंने कहा कोई भी चीज़ हो सकती है जो आपने Partner को करते हुए या Partner ने आपको करते हुए पकड़ा, और ये एक मेन रीज़न आर्ग्यूमेंट का या फिर डिफरेंस ऑफ ओपिनियन का या व्यूज़ नहीं मैच करने का ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है। जो भी हो, कहीं एंड अगस्त में द फूल का कार्ड कहता है कि आप लोग अपने आप को इन्हीं कॉन्फ्लिक्टिंग एनर्जी से बाहर निकाल रहे हैं। एक केयर फ्रीनेस आ रही है, लेकिन साथ ही साथ एक केयरलेसनेस भी आ रही है। आप दोनों ही उतने कमिटेड एक दूसरे के लिए नहीं रहते हुए दिख रहे हैं, यानी कि साथ हैं, बातचीत हो रही है, लेकिन गोइंग विद द फ्लो वाली एनर्जीज में जा रहे हैं। जैसे कि होता है ना कि भाई मिल लिए तो बहुत अच्छी बात है, नहीं मिले तो, तो भी कोई बात नहीं, बात हो गई तो बहुत अच्छी बात है, बात नहीं हुई तो भी कोई बात नहीं। तो इस तरीके की एक एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। और ट्रबल्स अहेड का कार्ड कहता है शायद आप दोनों को मन ही मन लग रहा है कि भाई जिस तरीके से Relationship चल रहा है ना, आगे चल के इश्यूज हो सकते हैं, मसले हो सकते हैं, और शायद इसीलिए वो एक कमिटेड तरीके से आप दोनों एक दूसरे से एंड अगस्त में नहीं इन्वॉल्व होते हुए दिख रहे हैं। अब देखिए, फिर से मैं कहूँगी, कोई ऐसे मेजर इशू, मेजर प्रॉब्लम नहीं रहती हुई दिख रही है, क्योंकि फूल का कार्ड है। फूल बहुत ही एक कैजुअल तरीके की चीज़ों की बात करता है, लेकिन होता है ना कभी-कभी कि हम इतना नहीं बात करना चाहते हैं क्योंकि हमें लगता है बात करेंगे तो खामखा लड़ाई हो जाएगी, आर्ग्यूमेंट हो जाएगा। वो एक एनर्जी हो सकती है। ये जनरल रीडिंग है तो सबके लिए डिफरेंट इस तरीके की एनर्जीज हो सकती हैं, लेकिन you know कुछ ऐसा सा अगस्त एंड में रहता हुआ दिख रहा है। ऑल इन ऑल देखें तो अगस्त मंथ बहुत ग्रेट नहीं जाता हुआ दिख रहा है, लेकिन कुछ मेजर ख़राब भी नहीं होता हुआ दिख रहा है। तो ये था कैंसेरियंस आप लोगों के लिए अगस्त 2024 की Love Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।